हेलो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है वो साइंस जो केमिकल रिएक्शन, केमिस्ट्री का टॉपिक है केमिकल रिएक्शन, उसके ऊपर हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए कि जो केमिकल रिएक्शन होती है वो क्या है, ठीक है। केमिकल रिएक्शन क्या होती है? केमिकल का मतलब होता है, अगर देसी लैंग्वेज में देखें, जो हमें नहीं दिखता, ठीक है, जैसे हमारे पेट के अंदर भी गुड़गुड़ होता है, है ना, वो भी क्या एक रिएक्शन हो रही होती है। बट ये रिएक्शन क्या है, क्या चीज़, ठीक है, ये रिएक्शन क्या होती है, है ना, बोलते हैं कि मेडिसिन रिएक्ट कर गई, रिएक्शन होगी इसको, ये होती क्या है? एक होता है लेफ्ट हैंड साइड और एक होता है राइट हैंड साइड, ठीक है। जब कोई भी चीज यहाँ पे रिएक्ट करती है, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड में क्या होते हैं रिएक्टेंट, और राइट हैंड साइड में जो बनता है प्रोडक्ट, ठीक है। अब जैसे हम कोई भी चीज़ खाते हैं, खाना खाते हैं, हमारे पेट के अंदर एच सी एल होता है। कौन सा एसिड होता है? एच सी एल। जब वो खाना और एच सी एल रिएक्ट करते हैं, रिएक्शन होती है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं जैसे गुड़गुड़ हो रहा है ना, वो मतलब रिएक्शन हो रही है। और उसके बाद जो ऐसे एसिड बनता है, बोलते हैं खट्टा पानी आ रहा है, वो क्या होता है? प्रोडक्ट होता है, ठीक है, वो क्या होता है? प्रोडक्ट होता है। और इसी सारे प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? रिएक्शन। अब एक और एग्जांपल लेती हूँ। लेफ्ट हैंड साइड हम क्या लिखते हैं? रिएक्टेंट, जिसको हमने रिएक्ट करवाया होता है, और राइट हैंड साइड हम क्या लिखते हैं? प्रोडक्ट, ठीक है। अब जैसे हाइड्रोजन गैस जब ऑक्सीजन से मिलती है क्या बनता है? पानी बनता है, वाटर बनता है, ठीक है। ये रिएक्ट हुई दोनों चीजें और एक प्रोडक्ट बना दिया, इसको हम बोलते हैं रिएक्शन। लेकिन हमें नहीं दिख रही है ये, तो हम कौन सी रिएक्शन बोलेंगे? केमिकल रिएक्शन। जो हमें दिखती हैं या फिर जिससे न्यू प्रोडक्ट नहीं बनता है उसको हम बोलते हैं फिजिकल रिएक्शन या फिजिकल चेंज। आई होप आपको केमिकल रिएक्शन का मतलब समझ आ गया होगा। अब इसके ऊपर हम देखते हैं इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो जेकेएसएसबी रिपीटली टाइम जो पूछे हुए हैं उन्होंने। अब जेकेएसएसबी तो रह नहीं दो, वो उसका पता नहीं पेपर का क्या है, हो ही जाएंगे एक दिन तो होंगे ही, पर जो एसएससी में आते हैं एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है ये, ठीक है। कोई भी आप एग्जाम दोगे, competitive exam, जीडी का दो या टेंथ लेवल का दो या फिर ग्रेजुएशन लेवल का दो, ये सभी में इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड हैं, ठीक है। तो हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, dash is an example of physical change, ठीक है। इसमें से हमने बतानी है फिजिकल चेंज क्या होती है, ठीक है। अब चार ऑप्शन दिए हैं। पहला है मिल्क से जब दही बनता है, ठीक है, दूध से जब दही बनता है, वो फिजिकल चेंज है या केमिकल चेंज है? जब कैंडल जलती है, वो फिजिकल चेंज है या केमिकल चेंज है? सिल्वर वेयर ब्लैकिंग, ठीक है, जो सिल्वर की चीजें, चांदी की चीजें, जैसे आपने अंगूठी डाली है, चेन डाली है, वो भी काले हो जाती है, तो वो भी क्या है, फिजिकल चेंज या केमिकल? ठीक है, जहाँ फिर जब हमने पानी में शुगर डिजोल्व किया है, वो फिजिकल चेंज है या केमिकल? अब दूध से दही जब बनता है, ये हमें नहीं दिख रहा है कि कैसे बन रहा है, कौन से बैक्टीरिया है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया है, कौन सा प्रोसेस हो रहा है, वो हमें नहीं दिख रहा है, ठीक है। हमें बस हम दूध लग, दही डाल देते हैं तो सुबह हम देखते हैं दही बन गया है, ठीक है। तो ये कौन सा है, केमिकल। जब कैंडल जलती है वो तो हमें दिखती है, लेकिन उससे जो आगे न्यू प्रोडक्ट बन रहा है वो हमें नहीं पता, ठीक है। तो ये भी क्या है, केमिकल। जब सिल्वर काला हो जाता है, जब काला हो जाता है तब हमें दिख रहा है कि हाँ काला हो गया, लेकिन कैसे हुआ वो भी नहीं पता, वो केमिकल रिएक्शन हुई, ठीक है। उसके बाद जब हम चीनी को पानी में मिक्स करते हैं, वो तो हम सामने करते हैं ना, आप खुद ही एक गिलास में पानी डालो, एक में चीनी डालो, उसको मिक्स करो, सामने दिख रहा है आपको, है ना, फिजिकली दिख रहा है। तो ये वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट है, ये होता है फिजिकल चेंज, ठीक है। जब शुगर को पानी में मिक्स करते हो, ये कौन सा है, physical change, very important. Option fourth हमारा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब हम कोयले को जलाते हैं, क्या क्वेश्चन है, बर्निंग ऑफ ए कोल, ठीक है। जब हमने कोयले को जलाया वो किसकी एग्जांपल है, कौन सी रिएक्शन हुई इसमें, ठीक है। रिएक्शन की भी टाइप होती है, जैसे डीकंपोज होना, डबल डिस्प्लेसमेंट, कॉम्बिनेशन या डिस्प्लेसमेंट। डीकंपोज होता है कि उसमें से कोई चीज निकलती है, डबल डिस्प्लेसमेंट होता है कि रिएक्शन एक्सचेंज हो जाना, ठीक है। जैसे हमने NaCl डाला पानी के बीच में, तो ये क्या हो जाएगा, एक्सचेंज, मतलब कि Na, Na और O, ठीक है, ये इसके साथ चला जाएगा, HCl बन जाएगा, साथ में एसिड निकाल देगा, ये होगी डबल डिस्प्लेसमेंट। यहाँ पे भी डिस्प्लेस हुआ, यहाँ पे भी डिस्प्लेस हुआ, जब एक डिस्प्लेसमेंट होगी तो उसको हम बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट। तो कौन सी रिएक्शन होती है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन, क्योंकि इसमें कंबाइन हो रही है कोई भी चीज। जब हम कोयले को जला रहे हैं तो कोई कंबाइन होके एक सिंगल प्रोडक्ट बनता है राख, तो ये कौन सी है, कॉम्बिनेशन प्रोसेस, ठीक है। अब जैसे कॉम्बिनेशन कौन सी होगी, हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन, तो इसके साथ क्या निकलेगा, वाटर निकलेगा, मतलब इन दोनों ने कंबाइन होके एक बना दी, है ना, एक प्रोडक्ट बना दिया।
तो ऐसी रिएक्शन को हम बोलते हैं कम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। जब हम कोयले को जलाते हैं तब भी कौन सी रिएक्शन बनती है, कम्बिनेशन रिएक्शन। ऑप्शन थर्ड हमारा करेक्ट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इन्होंने बोला है कि एग्जाम्पल बताओ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन की, वेरी इंपॉर्टेंट ये रिएक्शन। जब दोनों प्रोसेस होता है एक ही चीज में उसको हम रिडॉक्स रिएक्शन बोलते हैं, लेकिन पहले है उससे पहले हमें पता होना चाहिए ऑक्सीडेशन क्या है और रिडक्शन क्या है। ऑक्सीडेशन वो रिएक्शन होती है जिसमें ऑक्सीजन ऐड होता है और ऑक्सीजन रिड्यूस होता है, ठीक है, जिसमें ऑक्सीजन ऐड होता है और हाइड्रोजन रिड्यूस होता है, ऐसी रिएक्शन को हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन रिएक्शन, ठीक है। जिसमें ऑक्सीजन ऐड होता है हाइड्रोजन निकलता है, ऐसी प्रोसेस को हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन रिएक्शन। जिसमें रिडक्शन रिएक्शन क्या होती है, जिसमें ऑक्सीजन रिलीज होता है और हाइड्रोजन ऐड होता है, ऐसी रिएक्शन को हम बोलते हैं रिडक्शन। और ये जो प्रोसेस दोनों में होते हैं उसको हम बोलते हैं रिडॉक्स रिएक्शन। I hope आपको समझ आ गया होगा ऑक्सीडेशन क्या होती है, रिडक्शन। ऑक्सीडेशन में ऑक्सीजन ऐड होना, आपको इक्वेशन बना के भी दे सकते हैं, स्टेटमेंट में भी पूछ सकते हैं ऑक्सीजन में क्या ऐड हो रहा है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन में को क्या ऐड हो रहा है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन या क्या, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, तो ऑपोजिट इसका हो गया रिडक्शन में, ठीक है। अब क्वेश्चन में बोला है कि हमने एग्जाम्पल बतानी है जिसमें ये दोनों रिएक्शनें हो रही हैं। अब फर्स्ट है hydrogenation of a vegetable oil, ठीक है, hydrogenation of a vegetable oil, hydrogenation हो रही है इसकी, तो मतलब हाइड्रोजन ऐड हो रहा होगा, रिडक्शन रिएक्शन तो हो ही रही है, तो फर्स्ट हमारा यहाँ पे हमें दिख रहा है वो करेक्ट है, तो थर्ड वाला ऑटोमेटिक इनकरेक्ट हो गया है। अब नेक्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है कोरिजन ऑफ ए मेटल, ठीक है, जब मेटल की कोरिजन होती है तो मॉइस्चर, मॉइस्चर में होती है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ही गेट, गेट में या फिर डोर में अटैक करती है, मतलब ऐड होती है, तो मतलब यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रही है, ये भी करेक्ट है, ठीक है, तो दूसरा वाला भी हमारा करेक्ट, जहाँ पे फर्स्ट टू है वो करेक्ट है। थर्ड देख लेते हैं हम, सोरिंग ऑफ ए मिल्क, ठीक है, इसमें नहीं क्योंकि इसमें एसिड होता है, तो हमारा जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट है। यहाँ पे हाइड्रोजनेशन मतलब हाइड्रोजन ऐड हो रहा है और यहाँ पे ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, ठीक है, तो दोनों में ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन हो रही है, तो ऑप्शन वन हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वो वाला मेटल बताना है जो क्या बनाता है, amphoteric oxide. Amphoteric oxide, amphoteric oxide वो होते हैं जहां पे एसिड भी और बेस भी, ठीक है, दोनों की रिएक्शन होती है, एसिड भी बेस की दोनों रिएक्शन होती है। अब इनमें से कौन सा ऐसा मेटल है दोनों की रिएक्शन होती है जिसमें एसिडिक भी और बेसिक भी, तो फर्स्ट हमारा ऑप्शन है ठीक है, फर्स्ट हमारा ऑप्शन है जिंक। ठीक है, जिंक में एसिडिक भी होती है और बेसिक भी होती है। ठीक है, उसके बाद लेड, ठीक है, पीबी, उसमें भी होती है ये। ठीक है, तो एम एम्फोट्रिक ऑक्साइड कौन से हैं? जिंक। ये क्या होते हैं एम्फोट्रिक ऑक्साइड, जिसमें एसिड और बेस दोनों की रिएक्शन होती है। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। अब इन्होंने एक रिएक्शन दी है और पूछा है ये रिएक्शन कौन सी, मतलब कौन सी रिएक्शन है। ठीक है, ये रिएक्शन कौन सी रिएक्शन है। अब सोडियम क्लोराइड और सिल्वर नाइट्रेट, अब यहाँ पे देखो सोडियम के साथ नाइट्रेट और सिल्वर के साथ क्लोरीन, मतलब डबल डिस्प्लेस हो रही है ना, दो चीजें एक्सचेंज हो रही है। तो जहाँ पे दो चीजें एक्सचेंज एक्सचेंज हो तो वहाँ पे क्या होता है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ठीक है, दो चीजें एक्सचेंज हुई हैं तो इसका मतलब दो एक्सचेंज हुआ है, डबल डिस्प्लेस हुआ है। उसके बाद है रिडॉक्स रिएक्शन। रिडॉक्स का क्या होता है, जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होती हैं, वो होती है रिडॉक्स रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट, जिसमें एक ही चीज एक्सचेंज हो रही है, उसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन का मतलब होता है कि जैसे हमने हाइड्रोजन को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाया तो वहाँ पे जाके एक प्रोडक्ट बन गया। ठीक है, कंबाइन होके एक प्रोडक्ट बन गया, उसको हम बोलते हैं कॉम्बिनेशन प्रोसेस। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जब हम कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, यहाँ पे बात हो रही है कार्बन डाइऑक्साइड की, जब हम कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेस में पास करते हैं, ठीक है, ज़्यादा पास करते हैं, तो जो लाइम वाटर होता है वो कलरलेस हो जाता है। क्यों, क्यों होता है कलरलेस, ये रीज़न पूछा उन्होंने। क्यों? क्योंकि वो उस टाइम किस में फॉर्म हो जाता है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, इन चीज में कंफ्यूज नहीं होना। जब कैल्शियम कार्बोनेट बनता है वो क्या होता है, कलरफुल, लेकिन जब कैल्शियम बाइकार्बोनेट बनता है तब वो कलरलेस। क्यों? क्योंकि उस टाइम हमने कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ज़्यादा पास किया होता है। ठीक है, जब केमिकल रिएक्शन होती है या केमिस्ट्री लैब में कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, अगर हमने गैस को, कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा एक्सेस में कर दिया तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट बन जाता है। किसमें? लाइम वाटर में। ठीक है, लाइम वाटर में जब हम गैस को ज़्यादा रिलीज कर देते हैं। ठीक है, जो कैल्शियम बाइकार्बोनेट होता है वो कलरलेस होता है, लेकिन जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है वो कलरफुल होता है। ठीक है, वाइट कलर का होता है वो। तो हमारा ऑप्शन सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा chemical formula of plaster of Paris. ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे छोटे लेवल का एग्जाम हो चाहे बड़े लेवल का एग्जाम हो, ठीक है, चाहे बोर्ड के एग्जाम हो, ये हमेशा ही पूछते हैं क्वेश्चन कि जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है उसका फार्मूला क्या है।
ठीक है, तो उसका फार्मूला होता है calcium sulphate half water. Plaster of Paris क्या होता है? जब आपकी बोन्स वगैरह फ्रैक्चर होती है तब हम प्लास्टर लगाते हैं, उसको बोलते हैं। अब यहाँ से आप ऐसे भी रिलेट कर सकते हो कि जब हड्डियों हड्डियों के लिए सबसे ज़्यादा कौन से न्यूट्रिएंट की जरूरत होती है? कैल्शियम, ठीक है। तो जब आपको प्लास्टर लगाते हैं वो उसमें क्या डालते हैं? वो पानी डालते हैं, हाफ पानी डालते हैं, ठीक है। कैल्शियम सल्फेट और हाफ वाटर, किसका बन गया ये फार्मूला? प्लास्टर ऑफ पेरिस का। तो ऑप्शन थर्ड हमारा करेक्ट है। अब यहाँ पे ऐसे भी पूछ सकते हैं कि ये जो प्रोडक्ट बना हुआ है ये किससे बनता है? ये बनता है गिप्सम से, ठीक है, गिप्सम से। केमिकल मतलब केमिस्ट्री में कोई भी जो मेटल मिनरल्स बने होते हैं वो और से बनते हैं। और क्या होती है? जैसे रॉक होती है ना, चट्टान होती है, ऐसे ये मिनरल होता है, फिर इसकी रोस्टिंग कैल्सिनेशन करते हैं, फिर इससे हम क्या निकालते हैं? प्रोडक्ट निकालते हैं, ठीक है। ऐसे ही पूछा हुआ है कि ऐसे भी पूछ सकते हैं, बहुत बार पूछा हुआ है ये प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनता है? गिप्सम से, ठीक है, जिप्सम। और फर्स्ट टाइम कहाँ पे किसने बनाया था इसको? यहाँ पे देखो नाम पे लिखा है पेरिस। पेरिस क्यों लिखा है? क्योंकि पेरिस कहाँ पे? फ्रांस में, ठीक है। तभी फ्रांस में फर्स्ट टाइम इसको बनाया था, तभी हम इसको, इसका नाम भी पड़ गया प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो यही था इसका। अब बोल रहे हैं कि bleaching action of a chlorine, ये कौन सी रिएक्शन होती है? क्लोरीन में जब हमने वाटर डाला तो आगे जाके क्या बना? आगे जाके हम, हमारा बनता है सी एल एच ओ, मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन ऐड हो रही है और हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, है ना। इस प्रोसेस में ऑक्सीजन ऐड हो रही है, हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, तो इसका मतलब कौन सी रिएक्शन हुई जब ब्लीचिंग एक्शन ऑफ क्लोरीन में होता है? ऑक्सीडेशन, ठीक है। ऑक्सीडेशन में क्या होता है? ऑक्सीजन ऐड, हाइड्रोजन रिमूव, और रिडक्शन में इसका opposite, hydrogen add oxygen remove, कहाँ पे? प्रोडक्ट में। और उसके बाद डीकम्पोज, हाइड्रोलिसिस, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है हमारा फोर्थ। अब बोल रहे हैं कि जो पोटाशियम पर मैग्नेट होता है, ठीक है, पोटाशियम पर मैग्नेट, उसको हम पानी में प्यूरिफाई करने के लिए यूज करते हैं, क्यों? पोटाशियम पर मैग्नेट को हम पानी में प्यूरिफाई करने के लिए यूज़ करते हैं, क्यों? क्योंकि वो ऑक्सीडाइज करता है। ऑक्सीडाइज का मतलब इम्प्योरिटी को ऊपर लेके आता है, फिर उसको फिल्टर से हम बाहर निकाल देते हैं। ऐसे भी पूछ सकते हैं, पानी को प्यूरिफाई करने के लिए हम पोटाशियम परमैंगनेट का यूज़ कर सकते हैं? नहीं, तो हम कर सकते हैं, ठीक है। और कौन-कौन से केमिकल होते हैं जो हम पानी को प्यूरिफाई करने के लिए यूज़ करते हैं? एक आ गया हाइपोक्लोराइड, क्लोरीन डाइऑक्साइड, Chlorine, hydrogen peroxide, potassium permanganate, gamma ray और यूवी लाइट, ठीक है। अब रे में पूछे तो गामा रे और यूवी लाइट, ठीक है, गामा रे और यूवी लाइट पानी को साफ करने के लिए यूज करते हैं। क्लोरीन तो बहुत कॉमन मेथड है, है ना। उसके बाद hydrogen peroxide, potassium permanganate, hypochlorite, chlorine dioxide, ठीक है, ये सारे ही पानी को डिसइंफेक्ट करने के लिए, प्योरीफाई करने के लिए यूज करते हैं। अगर पूछें कि कौन सी रे हम यूज करते हैं, गामा रे और यूवी रे, ठीक है, गामा रे और UV ray. Urea is a commonly used nitrogen based fertiliser, है ना। आपको पता ही है कि यूरिया हम फर्टिलाइजर में यूज़ करते हैं। क्या होता है इसमें? नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन ऐसे भी जो नाइट्रोजन गैस होती है वो सॉइल की इनरिचमेंट, ठीक है, सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करने में बहुत इंपॉर्टेंट होती है। क्वेश्चन में अगर ऐसे पूछे कौन सी गैस होती है जो सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करती है, नाइट्रोजन। कौन सी गैस है जो यूरिया में होती है, नाइट्रोजन। अब ये बोल रहे हैं जब हमने यूरिया बनाया, ठीक है, नाइट्रोजन बेस्ड यूरिया बनाया, तो उसको बनाने के लिए रिएक्शन होती है एक अमोनिया और किसके साथ, ठीक है, एक अमोनिया और किसके साथ रिएक्शन होती है। अमोनिया का फार्मूला होता है एन एच थ्री, तो किसके साथ हम इसको रिएक्ट करवाएंगे तो हमारा बनेगा यूरिया। तो हम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जब इसको हम रिएक्ट करवाते हैं तब हमारा बनता है यूरिया, ठीक है। ऐसे भी पूछ सकते हैं यूरिया बनाने के लिए गैस कौन सी गैस यूज होती है, कार्बन डाइऑक्साइड। अब ऐसे भी पूछ सकते हैं कि लिक्विड में होती है उस टाइम ये गैस फॉर्म में होती है, उस टाइम ये लिक्विड में होती है कार्बन। बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जब यूरिया बनाते हैं, अमोनिया को रिएक्ट करवाते हैं हम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस फॉर्म में होती है या लिक्विड फॉर्म में, तो ये होती है लिक्विड फॉर्म में। यूरिया, यूरिया का केमिकली क्या नाम है, कार्बेमाइड, ठीक है, कार्बमाइड, ठीक है, कार्बेमाइड किसका नाम है, यूरिया का। यूरिया कहाँ यूज करते हैं, फर्टिलिटी के लिए, तो ऑप्शन ए हमारा। अब बोल रहे हैं कि जो रेंसिडिटी होती है वो किसकी एग्जांपल है, कौन सी टाइप ऑफ रिएक्शन है। रेंसिडिटी होती क्या है, जैसे बोलते हैं ना आपने कहीं दूर जाना हो, ट्रैवल पे जाना हो, बोलते हैं कि फ्राई चीज़ें लेके जाओ, उसमें क्या होता है वो लॉन्ग टाइम के लिए चलती है। क्यों? क्योंकि उसमें रेंसिडिटी होती है। रेंसिडिटी एक ऐसा प्रोसेस होता है, ऐसी रिएक्शन होती है उसमें, मतलब उसमें ऑक्सीजन ऐड रहती है, ठीक है। ऑयल के जो मालिक्यूल होते हैं उसमें ऑक्सीजन फिल होती है उस टाइम, तो फिर ऑक्सीजन ऐड होती है तो कौन सी रिएक्शन होगी इसमें, रेंसिडिटी में, तो ऑक्सीडेशन, है ना, तो ऑप्शन बी करेक्ट। अब बोल रहे हैं कि जो लाइमस्टोन है उसका केमिकल फार्मूला क्या है, लाइमस्टोन का इसका फार्मूला आता है कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट जो हम बिल्डिंग वगैरह में यूज़ करते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट। ये हमारा केमिकल रिएक्शन जो साइंस का टॉपिक था उसके ऊपर Important MCQ थे। फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट में बताओ कि नेक्स्ट आपको किस टॉपिक पे या फिर कौन से सब्जेक्ट पे वीडियो चाहिए। Thank you.